पर्वत का सोच रही हूँ, पर्वत श्रृंखला का नहीं यार।
अभी हम खड़े हैं पश्चिमी घाट के सह्याद्री पर्वत श्रृंखला पर और ये जगह है पंचवटी। हम लोग देख सकते हैं कि ये पहाड़ का ऊँची चोटी कितना ही खूबसूरत है, जो प्राकृतिक दृश्यों और प्रकृति के यहाँ पर पक्षियों का एक झुंड उड़ता हुआ। और ये हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो पौधे हैं वो बहुत ही विरल हैं। ये झाड़ी नुमा घास का बहुत सारा घास है झाड़ी नुमा और ये बेर का पौधा है, ये बबूल है, बबूल के पौधों पर पक्षियों का कलरव। और सामने ही ऊँची चोटी है जहाँ पर हमारे कुछ साथी जो आईसर पुणे में ट्रेनिंग करने के लिए आए हुए हैं, वो सब भी हैं। और सामने एक खाई है बहुत बड़ी, बहुत ही खूबसूरत दृश्य प्रकृति का। और सुबह सुबह का यह समय है, सामने सूर्योदय होने ही वाली है, सूर्योदय हो चुकी है। सामने देख सकते हैं सूर्य की लालिमा और ये सूर्योदय पूरी लालिमा के साथ भगवान भास्कर हम लोग को दिख रहे हैं। वाह, कितना सुंदर, कितना अनुपम प्रकृति का यह खूबसूरत नज़ारा, जिसे देखने के लिए लोग बहुत दूर दूर से यहाँ पर आते हैं। और हम अभी हैं पश्चिमी घाट के सह्याद्री पर्वत श्रृंखला पर। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा, बहुत सारे लोग यहाँ पर जॉगिंग करते हैं। दूर दूर तक फैला हुआ यह पुणे शहर जो अपने आप में एक प्राकृतिक सौंदर्य से भरा पड़ा है। दो पहाड़ियों के बीच में बसा हुआ ये सामने बिल्डिंग दिख रहा है। सुबह सुबह लोग अपने स्वास्थ्य लाभ के लिए जॉगिंग भी कर रहे हैं। और हमारे मनोज सर सामने प्राकृतिक दृश्यों को अपने कैमरे में कैद करते हुए, वाह, सूर्योदय लग रहा है कि जंगल के बीच से भगवान भास्कर निकल रहे हैं। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। और ये सामने झील, और झील में पक्षियां तैर रही है। वाह, कितना खूबसूरत है यह प्रकृति का दृश्य। सचमुच में यह मंत्र मुग्ध कर देता है, मन को मोह लेता है यह खूबसूरत नज़ारा। सामने भी पर्वत की ऊंची चोटी है।
और जब हम ये पहाड़ की ऊपरी चोटी को देखते हैं तो बहुत दूर तक जंगल कटा हुआ है, जो मानवीय हस्तक्षेप का प्रतीक है। और यह दिखाता है कि किस तरह से मानव ने अपने लालच के कारण पेड़ पौधों को काट डाला है और पूरा सा विरल जंगल है। ये देखिए, अद्भुत अद्भुत।
मिले तो दिखे।